हेलो एवरीवन, मैं Cook with Meena. आज मैं बनाने जा रही हूँ तवा कुलचा। इसे मैं एकदम नए तरीके से बनाऊँगी और ये इतना सॉफ्ट बन के तैयार होगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दे। तो चलते हैं इसे हम बनाने के लिए। हमने यहाँ पे दो कप आटा ले लिया है, इसे हम इस थाली में डाल देंगे। एक छोटा चम्मच नमक ले लिया है। एक टेबलस्पून पीसी हुई चीनी ले लिया है। एक टेबलस्पून बेकिंग पाउडर ले लिया है। एक चौथाई कप दही ले लिया है। थ्री टेबलस्पून तेल ले लिया है। इन सबको हम इसमें मिक्स कर लेंगे। हमने यहाँ पे एक कप गरम दूध ले लिया है। इसे ठंड का मौसम है तो इसे हम गरम दूध से गूँथेंगे। आटे को हमने गूँथ के एकदम सॉफ्ट सा डो बना लिया। इसे हम कॉटन के कपड़े से ढककर 10 मिनट के लिए रख देंगे। 10 मिनट हो चुका है, आटा को हम चेक कर लेते हैं। 10 मिनट हो चुका है, आटा एकदम सॉफ्ट गूँथ चुका है। अब हम चलते हैं इसका कुलचा बनाने के लिए। हमने यहाँ से इस तरीके से एक लोई ले लेना है और इसे हम साइड में रख देंगे। इस कुलचे को हम फूला फूला बनाएँगे। हम जो ट्रिक आपको बताएँगे उसे आप ध्यान से फॉलो करें। इसे हम पहले आटा लगा के बेल लेंगे। इस तरीके से बेल के इसके ऊपर तेल लगा लेना है। इसके ऊपर आटा डस्ट कर देना है इस तरीके से। उसके बाद इसे कचौरी के जैसे फोल्ड करके बेल लेना है और तवा को अच्छी तरह से गर्म कर लें। इसे आप इसी में नीचे के साइड इस तरीके से दबा दें। अब हम यहीं पे थोड़ा सा धनिया पत्ता रख लेंगे और थोड़ा सा कलौंजी रख लेंगे। कलौंजी ना हो तो आप इसके जगह पे ब्लैक तिल ले सकते हैं। अब हम यहाँ पे इसे इस तरीके से रख के बेलेंगे। इसी में हम थोड़ा सा आटा डस्ट कर लेंगे। इस तरीके से अगर आप कुलचा बनाइएगा तो आपका कुलचा फूली फूली बनेगी। हमने इसे इस तरीके से बना लिया है। अब हम चलते हैं इसे पकाने के लिए। तवा को एकदम गर्म कर लेना है। इसके ऊपर पानी डालेंगे इस तरीके से। इसमें अब हम कुलचे को रख देंगे। कुलचा पानी के भाप से ही अच्छे तरीके से पक जाएगी और ये फूली फूली बनेगी।
अब हम इस कुलचे को दूसरी साइड से पका लेंगे। ये देख सकते हैं, ये कुलचा एकदम फूली फूली बन रही है। इसके ऊपर हम तेल लगा लेंगे। इसी तरीके से हम सारे कुलचा को बना लेंगे। हमने यहाँ पे आटे का फूले फूले कुलचा बना के तैयार कर लिया है। ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये कुलचा एकदम सॉफ्ट बनी है और ये एकदम फूले फूले बने हैं। अगर इस ट्रिक से बनाइएगा तो आपका भी कुलचा फूले फूले बनेगी। आज की रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हम इसी तरह नई नई रेसिपी लेके आते रहेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।